कैसे हो भाई लोग मेरा नाम है जय और आप देख रहे है टेक्नोजू दोस्तों आज मेरे 1000 सब्सक्राइबर्स हो चुके और मैं इतना खुश हूँ आप लोगों का प्यार है जिसके जिसे मुझे 1000 सब्सक्राइबर्स मिले और इतने छोटे मिलब कम टाइम प्रियेड में 1000 सब को मिला बहुत ही अची बात है तो आप लोगों को बहुत बड़ा थैंक यू और ऐसे ही हमारे साथ जुड़ते रही है और मैं आपके लिए लाया हूँ आज के इस वीडियो में कुछ सर्प्राइस जहां पर मैनर हिड़न रखा है एक पेटीम का कोड जो आप इस वीडियो क अचे को कहीं पर नोट डाउन करो और पेटीम में जाके एड मनी में जाके 100 टाइप करके कोड डालो तो आपको मिल सकते हैं 100 रुपीस का केश बैक यानि कि आपको कुछ एड नहीं करना है और फ्री में आपको 100 रुपीस मिल जाएंगे as a PTM बैलेंस हाला कि यह सिफ एक ही को मिलेगा यानि कि मेरा जो first viewer या second viewer जो इससे सबसे पहले spot कर लेता इस code को उसे मिल सकता है बिलकुल अपने ptm में और ऐसे ही course बहुत सारे course आते रहेंगे मेरे वीडियो में लेकिन मैं अभी जिस तरह से अभी बताया है वैसे मैं अगले वीडियो में नहीं बताऊंगा आपको बस surprisingly यह code आपको मेरे वीडियो में कहीं पर भी छुपे हुए देखने को मिल जाएंगे तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं हाली में लॉंच हुए गए एक कोड़क के नए टेलिविजन की यानि की 43 UHD एक स्मार्ट के बारे में दोस्तों अब तक हमारे लिए तकलिफ यह थी के सिर्फ वी यू एक ही टेलिविजन था जो हमें 26000 के अंडर में मिल रहा था वो भी 4K के साथ और अब कोड़क आ चुका है अपन आपको इन दूनों ही टीवी को कंपेर करके बताऊंगा इस वीडियो में ताकि आपको पता चल सके के आपके लिए कौन सा बेटर टेलिविजन रहेगा और आपको किसमें इन्वेस्ट करना चाहिए अपने पैसे क्योंकि के लिए हम मुस्ली जब टीवी लेते हैं तो एक ल कर दोस्तों तो सबसे पहले बात करता हैं इसके Android वर्जंस की हाला कि Android टीवी नहीं है तो आपको प्यूर एंडुर एंडुड का सपोर्ट नहीं मिलेगा लेकिं ही Android वेस्ट करनल में वर्क करते हैं जिसकी वज़े से आपको अंडुड के सारे एक्सेस हो जाएंगे तो सबसे पहले बात करते हैं हम वी यू के एंट्रेट वर्जन की यह वर्क करता है 7.1 पे जो कि है नगट और अगर मैं बात करूं इस कोड़क के टेलिविजन की तो यह वर्क करता है 5.1 पे यानि कि एक लॉलीपाप बेस्ट अपरेटिंग सिस्टम है यानि कि अगर आप सौफ्टर बेस्ट की बात करें तो हमें वी यू में बेटर सौफ्टर देखने को मिल जाता है यह जो कि एक लेटेस्ट है नॉगट कंपे लोलीपः अगर हम ब्राइट्नेस की बात ब्राइटनेस्ट तो इसमें जाने को मिल जाती है सौफ्टर अगर इंके viewing angles की बात करूं तो दोनों ही में हमें 178 के viewing angles मिल जाता है यानि कि यह most problem मैंने जब तक मैंने compare किया तो इसमें बहुत सारी चीज़े ऐसी है जो mostly सारी चीज़े common है जो difference है यही सब है अगर मैं इनके HDMI ports की बात करूं को दोनों ही में आपको 3-3 HDMI ports देखने को मिल जाते हैं अगर मैं इनके USB ports की बात करूं तो दोनों ही में आपको 2-2 USB ports देखने को मिल जाते हैं लेकिन main difference आ जाता है पैनल पे चाहां पे अगर मैं पैनल की बात करूं तो VU में आपको better panel देखने को LEDs लगी होगी यानि के पूरी के पूरी LED panels होगी जिसकी वज़े से आपको display building का issue बहुत ही rare cash में देखने को मिलेगा तब भी देखने को मिलेगा mostly जब यहां की यहां कोई भी specific location की LED defective है या उसमें कुछ problem है और अगर normal LED panels की बात करूं तो इसमें आपको इनकी edges पे LEDs देखने को मिलती है जिसकी वज़े से जो brightness होती हो यहां पर जादा देखने को मिल जाती है और यहां आते आते कम हो जाती है जिसकी वज़े से आपको display bleeding का issue देखने को मिल जाता है तो एक अच्छी बात है अगर में दोनों के रैम की बात करता हूं तो व्यू में उन्होंने रैम स्पेसिफाइ नहीं की है जहां पर उनके कमेंट सेक्षन में जब किसी ने पूछा तो उन्होंने बहुत ही अलग अलग जाब दिये जैसे किसी उन्हें क किसी ने कहा है 1.5 GB की रैम है जब मैंने कोई CPU-Z और AID करके जो एप है वो डालके देखा तो मुझे 1 GB की रैम दिखाई थी तो वीव में हमें कोई भी स्पेसिफाइड रैम देखने को नहीं मिलती कि को कितनी रैम में देखने को मिलेगी लेकिन कोड़क ने लेकिन अगर मैं कोड़क की बात करूं तो आप इसके यूट्यूब में 4K फीचर देखने को नहीं मिलता है और वीव में भी बाइडिफॉल्ट तो 4K का फीचर देखने को नहीं मिलता है मैंने अपने वीडियो में उसे अनलोक करने की सिस्टम दिखाई थी तो आप वो ट् साउंड सिस्टम देखने को मिल जाती है वीव में वीव में हमें देखने को मिल जाती है डॉल बे की साउंड सिस्टम और जो कोड़क है उसमें सरांडेट सांड करके कुछ सांड सिस्टम दी है मेरे ख्याल से डॉल बेही आपको बहुत ही अच्छा वॉल्यूम देखने को और volume और clarity अच्छी देखने को मिल जाएगी डॉल बे में अगर इसमें box content की बात करो तो सब में दोनों में mostly सारे box content same है जहां पर अगर मैं view की बात करो तो view में भी आपको remote table stand और wall mount देखने को मिलेगा और same way अगर kodak की बात करो तो उसमें भी remote wall mount और table stand देखने को मिल जाएगा और दोनों में आपको जो remote की बैटरी जे वो भी देखने को मिल जाएगी तो box content में कोई difference नहीं है दोनों में और अगर मैं इसके facility और facilities की बात करूं तो दोनों ही में Wi-Fi और LAN का support है लेकिन दोनों ही में Bluetooth का support नहीं है तो यह बहुत बुरी बात है क्योंकि हम अपने wireless जो music system है वो इससे connect नहीं कर सकते wireless speakers wireless headphones से connect नहीं कर सकते तो यह बहुत ही बुरी बात है इस TV की इसमें हमें यह इनका support देखने को नहीं मिलता है और में जीज अब आते हैं उनकी pricing पर अगर मैं कोड़क की बात करूं तो यह करीबन आपको पड़ेगा 23,000 के आसपास पड़ेगा और अगर मैं इसके वी यू की बात करूं तो आज की डेट में इसका करीबन प्राइस है 26,000 इसकी प्राइस है लेकिन मैं आपको अगर मैं म आपका बजेट इतना उपर नहीं जाता है तो मैं आपको कहूंगा कि आप कोड़क ले लो क्यूं के लिए 23,000 में कोड़क भी बहुत ही अची डील है और यहां पर आपको 4K पैनल देखने को मिल जाती है तो बहुत ही अची बात है दोनों ही TV की दोनों ही में 4K पैनल देख इनकों मिल सकते हैं लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर करीवन 23 या 26,000 का अगर यह TVs लेते हो तो आप फ्यूचर में जब आपको ऐसा लगे कि आपको इसमें smartness एड़ करनी है तो आप Amazon Fire TVs ठीकिया ऐसे कोई भी external device का यूज कर सकते हो इसे pure Android या pure smart बनाने के लिए तो बस आज के वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में मिलते हैं थेंक्स वर वाचिंग गाइस